यह कहानी है दो बच्चों की जो एक गाउं में रहते थे, उन में से एक छे साल का था और एक दस साल का, दोनों बहुत अच्छे दोस्त थे, बिल्कुल छोले के जय और वीरू जैसे, दोनों हमेशा साथ साथ रहते, साथ साथ खेलते, साथ साथ खाते पीते, साथ साथ नाते दोनों गाओं निकलं गया और खेलते धंब बड़ा बच्चा था कोई निया उसको नद्गा से चाही न正नी अ किशनकर उसको कोई नजर नहीं आया, उसको कोई नहीं दिखा, जिसको कि वो बुला सके हेल्प के लिए, और फिर उसकी नजर पड़ी एक बाल्टी पे, जिसके एक रसी बंदी हुई थी, उसने एक सेकंड भी वेस नहीं किया, उस बाल्टी को उठा करके फ्ले में फैट गया, और अब तक नहीं रुका, जब तक उसने अपने दोस्त को बचाने लिए, जब तक वो बाद नहीं रहे, अब यहां तक तो ठीक था, यहां तक तो एक आनी समझ आती है, लेकिन हुआ क्या, कि जैसे ही ये दो बच्चे, जब दोनों एक हो गए, जब बाहर आए और आकर के गले मिल रहे, रो रहे, और खुश हो रहे, एक तरफ से उनको डर भी लग रहा था, दर था कि अब गाउं जाएंगे तो बहुत बिटाई होगी, जब उनको बताएंगे कि ऐसे हम कुए में गिर गए और यह सब चीजे होई, लेकिन मज़े की बात है, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ वो जब गाउं गए, और जा करके उन्होंने अपने घर वालों को बताया, बाकी गाउं वालों को बताया, तो किसी ने विश्वास नहीं किया पूरे गाउं वालों ने, और वो अपनी जगे बिल्कुल ठीक थे, क्योंकि उस बच्चे में इतनी ताकत भी नहीं थी, कि वो उसे समझदार मुजर्गों में से एक, और सब को लगा कि यार ये कभी जूट नहीं बोलते हैं, अगर ये कह रहे हैं तो जरूर कोई नो कोई बात होगी, कोई नो कोई वज़े होगी जिस वज़े से ऐसा कह रहे हैं, और फिस सारे गाउं वाले इखटे हो करके उनके पास म उसने रसी को खीचा और अपने दोस्तों बचा लिया, तो आपको पता तो है उसने कैसे किया, बच्चा बता तो रहा है, इसमें मैं क्या बता हूँ, तो सारे गाउं वाले उनकी शकल देख रहे हैं, फिर कुछ देर बाद वो बोले, कि सवाल ये नहीं है, कि वो छोटा सा बच्चा ये कैसे कर बाया, सवाल ये है कि वो ये क्यों कर बाया, कि उसके अंदर इतनी दागत कहां से आई, और बोले, इसका सिर्फ एक जवाब है, सिर्फ एक, कि जिस वक्त उस बच्चे ने ये किया, उस टाइम पे, उस जगे पर दूर दूर तक कोई नहीं था, उस कोई नहीं था, कोई नहीं, यहां तक की, वो खुद भी नहीं, वो खुद भी नहीं